नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त के बी। तो आज के इस वीडियो में हम नए माह की शुरुआत पर हमारे देश के जो भी संवैधानिक, गैर संवैधानिक, सांविधिक या फिर खेल के संगठन हैं और दुनिया के जो भी हमारे महत्वपूर्ण अंतर्राष्ट्रीय संगठन हैं, उन सभी के वर्तमान में प्रमुख कौन हैं, उन सभी के बारे में हम लोग यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो पूरा वीडियो बहुत ही ध्यान से देखिएगा। इस वीडियो की जो PDF फाइल है वह आपको Telegram channel KV Guruji या KV Guruji dot in के ऊपर मिल जाएगी। वहां से आप इसके PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। यह जो वीडियो है वह आपके अगस्त 2022 तक अपडेटेड है। तो चलिए अब इस वीडियो की हम शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग बात करेंगे अपने देश के सबसे महत्वपूर्ण पदों की। तो ध्यान रखिएगा, भारत की जो पंद्रहवीं राष्ट्रपति हैं जो कि अभी हाल ही में चुनी गई हैं, इनका नाम है द्रौपदी मुर्मू। आपको ध्यान रखना है कि ये भारत की पंद्रहवें नंबर की राष्ट्रपति बनी हैं और ये आपके उड़ीसा राज्य को बिलोंग करती हैं। भारत के वर्तमान प्रधानमंत्री की बात करते हैं तो नरेंद्र दामोदर दास मोदी वर्तमान में हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं। इसके बाद में हम लोग बात करेंगे भारत के अड़तालीसवें मुख्य न्यायाधीश की। तो आपको ध्यान रखना है इस समय जो हमारे अड़तालीसवें चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं, इनका नाम है एन वी रमन्ना। और ध्यान रखिएगा ये आपके आंध्र प्रदेश राज्य को बिलोंग करते हैं। फिर बात करेंगे controller and auditor general of India की, जो कि एक संवैधानिक पद है। संविधान के अनुच्छेद 148 में आपको इसका प्रावधान मिलेगा और वर्तमान में इस पद पर गिरीश चंद्र मुर्मू साहब विराजमान हैं। फिर बात करेंगे भारत के महान्यायवादी की, यानी कि अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया की। आपको ध्यान रखना है ये हमारे भारत सरकार के वकील होते हैं और इसके बारे में भी संविधान के अनुच्छेद 76 में आपको प्रावधान देखने को मिलेगा। और वर्तमान में के के वेणुगोपाल साहब हमारे देश के महान्यायवादी हैं। सॉलिसिटर जनरल जो कि महान्यायवादी की सहायता के लिए होते हैं, इस पद पर आपको तुषार मेहता देखने को मिलेंगे। आगे बात करेंगे हमारे देश के मुख्य चुनाव आयुक्त की, यानी कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर की। तो आपको ध्यान रखना है वर्तमान में जो हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त हैं इनका नाम है राजीव कुमार। ये आपके हाल ही में 25वें नंबर के मुख्य चुनाव आयुक्त के पद पर अपॉइंट हुए हैं। चलिए नीचे कमेंट में आप लोग मुझे ये बताइएगा कि राजीव कुमार साहब तो हमारे मुख्य चुनाव आयुक्त हैं, इसके अलावा हमारे चुनाव आयुक्त कौन हैं, उनका नाम आपको नीचे कमेंट में बताना है।
फिर बात करेंगे यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन की, तो ध्यान रखिएगा इसके वर्तमान में जो अध्यक्ष हैं उनका नाम है डॉक्टर मनोज सोनी और इसी साल इनका भी अपॉइंटमेंट हुआ है। आगे बात करेंगे वर्तमान में हमारे लोकसभा अध्यक्ष की, तो ध्यान रखिएगा वर्तमान में जो हमारे लोकसभा अध्यक्ष हैं नाम है इनका ओम बिरला। क्या नाम है? ओम बिरला नाम है। आ, राजस्थान के कोटा से ये सांसद हैं और वर्तमान में ये हमारे लोकसभा के अध्यक्ष हैं। राज्यसभा के उपसभापति की अगर हम लोग बात करते हैं तो इस समय हरिवंश नारायण सिंह राज्यसभा के उपसभापति हैं। आपको ध्यान रखना है कि एम वी नायडू साहब अभी हमारे देश के उपराष्ट्रपति हैं, लेकिन जल्द ही जगदीप धनखड़ साहब आपके देश के नए उपराष्ट्रपति होंगे, तो वो हमारे राज्यसभा के सभापति ऑटोमेटिक बन जाएंगे। तो उपसभापति हरिवंश नारायण सिंह जी हैं। फिर बात करेंगे राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग की, और ध्यान रखिएगा इसके जो वर्तमान अध्यक्ष हैं इनका नाम है हर्ष चौहान। क्या नाम है? हर्ष चौहान नाम है और ये हमारे राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष हैं। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसके वर्तमान में प्रमुख हैं विजय संपला। कौन है? विजय संपला इस समय हमारे एनसीएससी के अध्यक्ष हैं। आगे बात करेंगे फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन की, तो आपको ध्यान रखना है ये भी एक संवैधानिक निकाय है। इसके बारे में जो प्रावधान है वो आपको संविधान के अनुच्छेद 280 में देखने को मिलेगा और इसके पंद्रहवें नंबर के जो अध्यक्ष हैं उनका नाम है एन के सिंह। तो ये हमारे पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष हैं। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की बात करते हैं तो हमारे संविधान में जो 102वां संशोधन हुआ था उसके जरिए इसको संवैधानिक दर्जा दिया गया था और संविधान के अनुच्छेद 338 बी में आपको इसका प्रावधान देखने को मिलेगा। ध्यान रखिएगा भगवान लाल साहनी इस समय हमारे राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष हैं। फिर बात करेंगे नीति आयोग की। वैसे नीति आयोग आपका संवैधानिक पद नहीं है, ये ध्यान रखिएगा। नीति आयोग के जो नए उपाध्यक्ष इस साल अपॉइंट हुए हैं इनका नाम है डॉक्टर सुमन के बेरी। जरूर ध्यान रखिएगा नीति आयोग के जो नए उपाध्यक्ष बने हैं इनका नाम है डॉक्टर सुमन के बेरी। नीति आयोग के अभी नए सीईओ भी अपॉइंट हुए हैं और इनका नाम है परमेश्वरन अय्यर। क्या नाम है? परमेश्वरन अय्यर, और ये नीति आयोग के इस समय सीईओ हैं। फिर बात करेंगे हमारे देश के जो सैन्य संगठन है, भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ की बात करते हैं तो ध्यान रखिएगा हमारे जो जनरल बिपिन रावत साहब थे ये भारत के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ थे और इस समय चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का जो पद है वो आपका खाली है, ये ज़रूर ध्यान रखिएगा।
फिर बात करेंगे हमारे थल सेना प्रमुख की, तो थल सेना के जो हमारे प्रमुख हैं इनका नाम है लेफ्टिनेंट जनरल मनोज पांडे और इसी साल ये हमारे थल सेना के प्रमुख बने हैं। वायुसेना के प्रमुख की अगर हम लोग बात करते हैं तो एयर मार्शल विवेक राम चौधरी साहब हमारी वायुसेना के इस समय प्रमुख हैं। आगे बात करेंगे नौसेना के प्रमुख की, तो ध्यान रखिएगा आर हरि कुमार इस समय हमारी नेवी के चीफ हैं, यानी कि अगर हम लोग इंडियन नेवी की बात करते हैं तो उसके महानिदेशक हैं आर हरि कुमार। भारतीय तटरक्षक दल के प्रमुख की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसके वर्तमान में जो प्रमुख हैं नाम इनका है बीरेंद्र सिंह पठानिया। क्या नाम है? बीरेंद्र सिंह पठानिया इनका नाम है। फिर हम लोग बात करेंगे बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की, यानी कि बीएसएफ की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसके वर्तमान जो महानिदेशक हैं इनका नाम है पंकज कुमार सिंह। क्या नाम है? पंकज कुमार सिंह इनका नाम है। आईटीबीपी के प्रमुख की बात करते हैं तो जो हमारे एस एल थाउसेन साहब हैं इनको आईटीबीपी के महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है, क्योंकि आईटीबीपी के जो हमारे महानिदेशक थे उनको दिल्ली के पुलिस कमिश्नर के पद पर अपॉइंट कर दिया गया है। तो वर्तमान में आईटीबीपी के जो हमारे महानिदेशक हैं इनका नाम है एस एल थाउसेन। आगे बात करेंगे सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स के महानिदेशक की, तो आपको ध्यान रखना है कुलदीप सिंह साहब इस समय सेंट्रल रिजर्व पुलिस फोर्स के महानिदेशक हैं। असम राइफल के प्रमुख की अगर हम लोग बात करते हैं तो पी चंद्रन नायर ये हमारे असम राइफल के प्रमुख हैं। असम राइफल के बारे में आपको ये भी ध्यान रखना है कि ये हमारे देश का सबसे पुराना अर्धसैनिक बल है। आगे बात करेंगे सशस्त्र सीमा बल की, यानी कि एसएसबी की, और एसएसबी के जो हमारे नए महानिदेशक बने हैं इनका नाम है एस एल थाउसेन। तो आपको ध्यान रखना है इस समय ये हमारे सशस्त्र सीमा बल के भी महानिदेशक हैं और आईटीबीपी के महानिदेशक का अतिरिक्त प्रभार भी इनको दिया गया है। सीआईएसएफ के महानिदेशक की बात करते हैं तो इस पद पर आपको मिलेंगे सील वर्धन सिंह। कौन है? जो हमारे यहाँ पर केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल है उसके महानिदेशक हैं सील वर्धन सिंह। फिर बात करेंगे रा के निदेशक की, यानी कि जो रिसर्च एंड एनालिसिस विंग है उसके हमारे वर्तमान में निदेशक हैं सामंत गोयल। क्या नाम है? सामंत गोयल इनका नाम है। इंटेलिजेंस ब्यूरो के निदेशक की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसके जो डायरेक्टर हैं वो अभी अपॉइंट हुए हैं, इनका नाम है तपन कुमार डेका। क्या नाम है? तपन कुमार डेका इनका नाम है। आगे बात करेंगे Indian railway protection force service की, तो ध्यान रखिएगा Indian railway protection force service के जो महानिदेशक हैं इनका नाम है संजय चंदर। सीबीआई के महानिदेशक की अगर हम लोग बात करते हैं तो सुबोध जायसवाल इस समय हमारे सीबीआई के महानिदेशक हैं।
आगे बात करेंगे राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड की, यानी कि नेशनल सिक्योरिटी गार्ड की। तो आपको ध्यान रखना है एम ए गणपति साहब इस समय नेशनल सिक्योरिटी गार्ड के महानिदेशक हैं। राष्ट्रीय जांच एजेंसी यानी कि एन आई ए की अगर हम लोग बात करते हैं तो इसके नए निदेशक अभी अपॉइंट हुए हैं और इनका नाम है दिनकर गुप्ता। तो ज़रूर ध्यान रखिएगा कि दिनकर गुप्ता साहब इस समय नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के डायरेक्टर हैं। अब हम लोग बात करेंगे हमारे देश के जो सांविधिक निकाय हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे सेबी के बारे में, यानी कि securities and exchange board of India की। तो ध्यान रखिएगा माधवी पुरी बच इसी साल सेबी की पहली महिला अध्यक्ष बनी हैं। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की अगर हम लोग बात करते हैं तो वर्तमान में जो इसके अध्यक्ष हैं इनका नाम है जस्टिस अरुण कुमार मिश्रा, ये आपको ध्यान रखना है। आगे बात करेंगे राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष की, तो रेखा शर्मा इस समय राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष हैं। नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल यानी कि राष्ट्रीय हरित अधिकरण की बात करते हैं तो इस समय जस्टिस आदर्श कुमार गोयल, क्या नाम है? जस्टिस आदर्श कुमार गोयल, ये हमारे नेशनल ग्रीन ट्राइब्यूनल के इस समय अध्यक्ष हैं। आगे बात करेंगे UIDAI के नए सीईओ के बारे में, तो ध्यान रखिएगा इसके जो नए सीईओ बने थे पिछले साल, इनका नाम है सौरभ गर्ग। भारत के मुख्य सतर्कता आयुक्त की बात करें यानी कि चीफ विजिलेंस कमिश्नर की बात करें तो सुरेश एन पटेल इस समय हमारे भारत के मुख्य सतर्कता आयुक्त हैं। आगे बात करेंगे नाबार्ड की, तो ध्यान रखिएगा नाबार्ड के जो वर्तमान में अध्यक्ष हैं इनका नाम है गोविंद राजलू चिंतला। क्या नाम है? गोविंद राजलू चिंतला इनका नाम है। विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के अध्यक्ष की अगर हम लोग बात करते हैं तो ध्यान रखिएगा ये प्रश्न ऑलरेडी पूछा जा चुका है। एम जगदीश कुमार जो कि जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय के वाइस चांसलर थे, ये हमारे यूजीसी के नए अध्यक्ष बने हैं। और आपको ये भी ध्यान रखना है कि शांति प्रिय धुलीपुड़ी पंडित जो हैं वो आपके जेएनयू की पहली महिला वाइस चांसलर बनी हैं। तो एम जगदीश कुमार साहब यूजीसी के नए चेयरमैन हैं। फिर बात करेंगे insurance regulatory development authority of India के नए अध्यक्ष की, तो इसका हेडक्वार्टर आपको हैदराबाद में मिल जाएगा और वर्तमान में जो इसके अध्यक्ष हैं इनका नाम है देबाशीष पांडा। फिर बात करेंगे ट्राई की, तो ध्यान रखिएगा ट्राई के जो इस समय प्रमुख हैं इनका नाम है पीडी वाघेला। तो पीडी वाघेला साहब ये हमारे ट्राई के अध्यक्ष हैं।
अब बात करेंगे कुछ गैर संवैधानिक निकायों की। सबसे पहले बात करेंगे सीबीआईसी की, यानी कि Central Board of Indirect Taxes and Custom, और इसके जो वर्तमान अध्यक्ष हैं इनका नाम है विवेक जौहरी। क्या नाम है? विवेक जौहरी। ये हमारे सीबीआईसी के वर्तमान में अध्यक्ष हैं। सीबीडीटी के नए अध्यक्ष की बात करते हैं तो इस पद पर आपको नितिन गुप्ता साहब देखने को मिलेंगे। कौन? नितिन गुप्ता साहब, ये हमारे सीबीडीटी के अध्यक्ष हैं। फिर बात करेंगे भारत के नए लोकपाल की, तो आपको ध्यान रखना है कि भारत के जो वर्तमान लोकपाल हैं इनका नाम है जस्टिस प्रदीप कुमार मोहंती और इनको टेम्परेरी बेसिस पर लोकपाल के पद पर अपॉइंट किया गया है। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के नए अध्यक्ष की बात करते हैं तो एस एस मुंद्रा साहब अभी हमारे बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के नए अध्यक्ष अपॉइंट किए गए हैं। आगे बात करेंगे भारत के मुख्य आर्थिक सलाहकार की, तो दो तीन एग्जाम में ऑलरेडी ये प्रश्न पूछा जा चुका है। बी अनंत नागेश्वरन साहब हमारे भारत के इस समय मुख्य आर्थिक सलाहकार हैं। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार की बात करें यानी कि नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर की बात करें तो इस पद पर आपको मिलेंगे अजीत डोभाल साहब। कौन है? अजीत डोभाल, ये हमारे इस समय नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर हैं। फिर बात करेंगे सिडबी के प्रमुख की, यानी कि Small Industries Development Bank of India की, तो ध्यान रखिएगा सिडबी के जो प्रमुख हैं इनका नाम है शिवा एस रमन। क्या नाम है? शिवा एस रमन इनका नाम है। सीपीसीबी के अध्यक्ष की अगर हम लोग बात करते हैं तो सीपीसीबी के जो वर्तमान अध्यक्ष हैं इनका नाम है शिवदास मीणा। क्या नाम है? शिवदास मीणा इनका नाम है। आगे हम बात करेंगे Film and Television Institute of India की, और वर्तमान में जो इसके अध्यक्ष हैं इनका नाम है फिल्म निर्माता शेखर कपूर। फिल्म निर्माता है ये, इनका नाम नहीं है फिल्म निर्माता, तो शेखर कपूर इनका नाम है। और जो ये Film and Television Institute of India है ये आपको पुणे में देखने को मिलेगा। आगे बात करेंगे नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा की, तो ध्यान रखिएगा इसके जो वर्तमान अध्यक्ष हैं इनका नाम है परेश रावल। फिर बात करेंगे भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण की, यानी कि National Highway Authority of India की, तो वर्तमान में जो इसके अध्यक्ष हैं इनका नाम है अलका उपाध्याय। भारतीय विमानन प्राधिकरण की अगर हम लोग बात करते हैं तो ध्यान रखिएगा संजीव कुमार भारतीय विमानन प्राधिकरण के वर्तमान अध्यक्ष हैं। आगे बात करेंगे आरबीआई के गवर्नर की, तो आपको ध्यान रखना है कि शक्तिकांत दास साहब इस समय हमारे आरबीआई के गवर्नर हैं। भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष की बात करते हैं तो संजीव बजाज ये आपके वर्तमान में भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष हैं। आगे बात करेंगे बार्क के निदेशक की, तो ध्यान रखिएगा बार्क के जो वर्तमान डायरेक्टर हैं इनका नाम है अजीत कुमार मोहंती। तो ध्यान रखिएगा, बार के जो निदेशक हैं अजीत कुमार मोहंती साहब हैं। प्रसार भारती के सीईओ की बात करते हैं तो इस पद पर आपको मिलेंगे मयंक कुमार अग्रवाल, जिनको यहाँ पर एडिशनल चार्ज दिया गया है। आगे बात करेंगे रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष और सीईओ की, तो ध्यान रखिएगा रेलवे बोर्ड के जो अध्यक्ष और सीईओ हैं इनका नाम है विपिन कुमार त्रिपाठी। आगे बात करेंगे सातवें वेतन आयोग की, तो अशोक कुमार माथुर साहब ये हमारे सातवें वेतन आयोग के समय हेड हैं। आगे बात करेंगे इसरो के प्रमुख की, तो इसरो जो कि हमारे देश की स्पेस एजेंसी है, हेडक्वार्टर बेंगलुरु में मिलेगा। इसी साल डॉक्टर एस सोमनाथ इसरो के प्रमुख बने हैं। डीआरडीओ के वर्तमान अध्यक्ष की बात करते हैं तो इस पद पर आपको मिलेंगे जी सतीश रेड्डी साहब। तो जी सतीश रेड्डी साहब ये डीआरडीओ के अध्यक्ष हैं और इसरो के अध्यक्ष हैं डॉक्टर एस सोमनाथ। पच्चीसवें महालेखा नियंत्रक की अगर हम बात करते हैं तो इस पद पर आपको मिलेंगी सोनाली सिंह। कौन है? सोनाली सिंह हमारे भारत की छब्बीसवीं महालेखा नियंत्रक हैं। वहीं पर वर्तमान में हम लोग मुख्य सूचना आयुक्त की बात करते हैं तो इस पद पर हैं यशवर्धन कुमार सिन्हा। तो ध्यान रखेंगे मुख्य सूचना आयुक्त इस समय यशवर्धन कुमार सिन्हा हैं। आगे बात करेंगे खादी और ग्रामोद्योग आयोग के नए अध्यक्ष की। आपको पता होना चाहिए कि केवीआईसी के जो हमारे अध्यक्ष थे विनय कुमार सक्सेना, वो दिल्ली के उपराज्यपाल बन गए हैं और इनके स्थान पर मनोज कुमार साहब को केवीआईसी का नया अध्यक्ष बना दिया गया है। दिल्ली पुलिस के नए कमिश्नर की अगर हम लोग बात करते हैं तो इस पद पर अपॉइंट हुए हैं संजय अरोरा। कौन? संजय अरोरा दिल्ली पुलिस के नए कमिश्नर बने हैं। आगे बात करेंगे सीबीएसई के नए अध्यक्ष की, तो ध्यान रखिएगा सीबीएसई के जो नए अध्यक्ष हैं इनका नाम है निधि छिब्बर। क्या नाम है? निधि छिब्बर, ये हमारे सीबीएसई की वर्तमान अध्यक्ष हैं। स्टाफ सिलेक्शन आयोग के नए अध्यक्ष की बात करें यानी कि एसएससी की बात करते हैं तो यश किशोर साहब एसएससी के वर्तमान अध्यक्ष हैं। आगे बात करेंगे फिक्की की, तो फिक्की के जो वर्तमान अध्यक्ष हैं इनका नाम है संजीव मेहता। पिछले साल लास्ट में ये अपॉइंट हुए थे। ध्यान रखिएगा हिंदुस्तान यूनिलीवर के एमडी और सीईओ हैं जो कि फिक्की के वर्तमान अध्यक्ष हैं। नैसकॉम के अध्यक्ष की अगर हम लोग बात करते हैं तो कृष्णन रामानुजन। क्या नाम है? कृष्णन रामानुजन, ये हमारे नैसकॉम के अध्यक्ष हैं। आगे बात करेंगे असोचैम के अध्यक्ष की, तो ध्यान रखिएगा associated chambers of commerce and industry of India के जो वर्तमान अध्यक्ष हैं इनका नाम है सुमंत सिन्हा। क्या नाम है? सुमंत सिन्हा इनका नाम है। भारतीय बैंक संघ के नए अध्यक्ष की बात करते हैं तो अतुल कुमार गोयल साहब, जो कि वर्तमान में आपके पीएनबी के एमडी और सीईओ हैं, ये भारतीय बैंक संघ के इसी साल अध्यक्ष बने हैं।
आगे बात करेंगे आईसीएमआर के महानिदेशक की, तो आपको ध्यान रखना है बलराम भार्गव साहब इस समय हमारे Indian Council of Medical Research के महानिदेशक हैं। प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया की बात करते हैं तो इसके जो वर्तमान अध्यक्ष हैं इनका नाम है अवीक सरकार। आगे बात करेंगे बीसीसीआई के उनतालीसवें अध्यक्ष की, तो आपको ध्यान रखना है सौरभ गांगुली बीसीसीआई के उनतालीसवें अध्यक्ष हैं। हॉकी इंडिया के अध्यक्ष की बात करते हैं तो ज्ञानेंद्रो निगोम्बम ये आपके हॉकी इंडिया के अध्यक्ष हैं। फिर बात करेंगे ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन की, तो इसके जो वर्तमान अध्यक्ष हैं इनका नाम है प्रफुल्ल पटेल। क्या नाम है? प्रफुल्ल पटेल इनका नाम है और ये हमारे अखिल भारतीय फुटबॉल महासंघ के अध्यक्ष हैं। स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी कि साई की बात करते हैं तो संदीप प्रधान इस समय इसके अध्यक्ष हैं। अब हम लोग बात करेंगे हमारे देश में जो 11 महारत्न कंपनियां हैं, आइए एक एक करके जान लेते हैं। तो कोल इंडिया लिमिटेड जो कि आपके कोयले के लिए कंपनी है, प्रमोद अग्रवाल इसके अध्यक्ष हैं और कोलकाता में आपको इसका हेडक्वार्टर मिलेगा। अगली कंपनी है oil and natural gas limited, ONGC की बात हो रही है, ध्यान रखिएगा। डॉक्टर अलका मित्तल इसी साल इसकी पहली महिला सीएमडी बनी है और नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। आगे बात करेंगे भारत, भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड यानी कि भेल की, और नलिन सिंघल इसके सीएमडी हैं, नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। Gas authority of India limited की बात करते हैं तो अभी इसके नए प्रमुख अपॉइंट हुए हैं, नाम इनका है संदीप कुमार गुप्ता। तो मनोज जैन साहब गैल के हमारे सीएमडी थे और अब उनके स्थान पर संदीप कुमार गुप्ता को इसका नया अध्यक्ष बना दिया गया है और इसका हेडक्वार्टर भी नई दिल्ली में आपको मिलेगा। आगे बात करेंगे इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड यानी कि आईओसीएल की, तो श्रीकांत माधव वैद्य इसके वर्तमान में हेड हैं और मुंबई में आपको इसका हेडक्वार्टर मिलेगा। अगली कंपनी है steel authority of India limited, तो सोमा मंडल इसकी प्रमुख हैं और नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। आगे बात करेंगे एनटीपीसी लिमिटेड की, तो गुरदीप सिंह इसके सीएमडी हैं, नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है। भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड यानी कि बीपीसीएल की बात करते हैं तो अरुण कुमार सिंह इसके हेड हैं और मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। हिंदुस्तान पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड यानी कि एचपीसीएल की बात करें, पुष्प कुमार जोशी इसके अध्यक्ष हैं और मुंबई में इसका हेडक्वार्टर है। पावर ग्रिड कॉरपोरेशन लिमिटेड की बात करें तो के श्रीकांत इसके अध्यक्ष हैं और गुरुग्राम में इसका हेडक्वार्टर है। पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन की बात करें तो रविंदर कुमार ढिल्लन इसके अध्यक्ष हैं और नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है।
अब बात करेंगे भारत सरकार के जो सचिव हैं, तो वर्तमान में जो हमारे कैबिनेट सचिव हैं इनका नाम है राजीव गौबा। लोकपाल सचिव की बात करते हैं तो बृज कुमार अग्रवाल इस समय लोकपाल सचिव हैं। आगे राजस्व सचिव यानी कि रेवेन्यू सेक्रेटरी की बात करें तो इस पद पर आपको तरुण बजाज साहब मिलेंगे। फाइनेंस सेक्रेटरी की बात करें तो टीबी सोमनाथन इस समय हमारे वित्त सचिव हैं। विदेश सचिव की बात करें तो अभी हाल ही में नेपाल में जो हमारे राजदूत थे विनय मोहन क्वात्रा, ये आपके विदेश सचिव के पद पर अपॉइंट किए गए हैं। चलिए नीचे कमेंट में आप लोग ये बता दीजिएगा कि वर्तमान में हमारे भारत के जो पड़ोसी देश हैं, पड़ोसी देश नेपाल है, नेपाल में आपके नए एम्बेसडर कौन अपॉइंट किए गए हैं विनय मोहन क्वात्रा के स्थान पर। गृह सचिव की बात करते हैं तो इस पद पर आपको अजय कुमार भल्ला जी देखने को मिलेंगे। आगे बात करेंगे भारत के स्वास्थ्य सचिव की, तो इस पद पर है राजेश भूषण साहब। और प्रधानमंत्री के प्रधान सलाहकार की बात करें तो इस पद पर आपको प्रदीप कुमार सिन्हा साहब देखने को मिलेंगे। अब हम लोग दुनिया के जो प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय संगठन हैं उनके वर्तमान हेड कौन हैं उनके बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले बात करेंगे विश्व व्यापार संगठन की, क्योंकि यहाँ से आपके कम से कम 10 बार प्रश्न पूछा गया है पिछले एक सालों में। विश्व व्यापार संगठन की जो नई महानिदेशक हैं इनका नाम है नगोजी ओकोंजो इवेला और ये आपके नाइजीरिया देश से हैं। संयुक्त राष्ट्र मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष की बात करते हैं तो इस पद पर आपको नजहत शमीम देखने को मिलेंगी। आगे बात करेंगे संयुक्त राष्ट्र के महासचिव की, तो ध्यान रखिएगा संयुक्त राष्ट्र के जो वर्तमान महासचिव हैं इनका नाम है एंटोनियो गुटेरस। छिहत्तरवें संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष की बात करते हैं तो इस पद पर आपको मालदीव के अब्दुल्ला शाहिद देखने को मिलेंगे। आगे बात करेंगे विश्व स्वास्थ्य संगठन के महानिदेशक की, तो ध्यान रखिएगा टेड्रॉस अधनाम ये हमारे विश्व स्वास्थ्य संगठन के महानिदेशक हैं। आईएमएफ की प्रबंध निदेशक की बात करें तो इस पद पर आपको क्रिस्टलीना जॉर्जीवा देखने को मिलेंगी, जो कि बल्गारिया देश से हैं और ये आईएमएफ के प्रबंध निदेशक हैं। ध्यान रखिएगा आईएमएफ में डेप्यूटी मैनेजिंग डायरेक्टर का एक नया पद बनाया गया है और उस पद पर आपको भारत की गीता गोपीनाथ देखने को मिलेंगी। फिर बात करेंगे विश्व बैंक के नए मुख्य अर्थशास्त्री की। ध्यान रखिएगा भारतीय मूल के जो इंदर मीत गिल हैं ये आपके विश्व बैंक के नए मुख्य अर्थशास्त्री बने हैं और इन्होंने स्थान किसका लिया है तो कार्मेन रेनहार्ड का इन्होंने स्थान लिया है। आईसीसी के वर्तमान अध्यक्ष की बात करते हैं तो इस पद पर आपको न्यूजीलैंड के ग्रेग बार्कले देखने को मिलेंगे। वहीं पर आईसीसी का जो सीईओ का पद है उस पद पर आपको जेओफ एलार्डिस देखने को मिलेंगे।
आगे बात करेंगे यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम की जो कार्यकारी निदेशक हैं, नाम इनका है Inger Andersen. United Nation Development Programme के प्रशासक की बात करते हैं तो इस पद पर आपको अकीम स्टीनर देखने को मिलेंगे। यूनेस्को की महानिदेशक की अगर हम लोग बात करें तो इस पद पर आपको आद्रे एजोले देखने को मिलेंगी और ये आपके फ्रांस से हैं। आईएलओ के नए महानिदेशक की बात करें तो गिलबर्ट एफ होंगबो, ये आपके अक्टूबर महीने से आईएलओ के महानिदेशक का पदभार संभालेंगे। एडोबी कंपनी के मुख्य कार्यकारी निदेशक की बात करते हैं तो एडोबी कंपनी के जो मुख्य कार्यकारी निदेशक हैं इनका नाम है शांतनु नारायण और ये हमारे भारतीय मूल के हैं। अंकटाड की नई महासचिव की बात करें तो इस पद पर आपको मिलेंगी रेबेका ग्रीन स्पैन। ध्यान रखिएगा, United Nation Convention on Trade and Development इसका पूरा नाम है और पिछले साल रेबेका ग्रीन स्पैन इसकी नई महासचिव बनी है। नेक्स्ट बात करेंगे ट्विटर कंपनी के नए सीईओ की, तो भारतीय मूल के पराग अग्रवाल ट्विटर कंपनी के वर्तमान सीईओ हैं। संयुक्त राष्ट्र में भारत के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव की बात करें तो जरूर ध्यान रखिएगा, भूटान में जो हमारी राजदूत थी रुचिरा कंबोज, ये आपके संयुक्त राष्ट्र में भारत की नई परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव बनी है। नेक्स्ट बात करेंगे टेस्ला और स्पेस एक्स कंपनी के सीईओ की, तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर आपको मिलेंगे इलोन मस्क, जो कि वर्तमान में दुनिया के सबसे धनी व्यक्ति हैं। न्यू डेवलपमेंट बैंक के अध्यक्ष की अगर हम लोग बात करते हैं तो इस पद पर हैं मार्कस प्राडो ट्राइजो। कौन है? ब्राजील के जो मार्कस प्राडो ट्राइजो हैं ये आपके न्यू डेवलपमेंट बैंक के अध्यक्ष हैं। फिर बात करेंगे आईबीएम के मुख्य कार्यकारी अधिकारी की, तो ध्यान रखिएगा इस पद पर हैं अरविंद कृष्णा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये हमारे इंटरनेशनल बिजनेस मशीन के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं। यूनिसेफ की कार्यकारी निदेशक की बात करें तो अमेरिका की जो कैथरीन एम रसेल हैं ये पिछले साल के लास्ट में यूनिसेफ की नई कार्यकारी निदेशक के पद पर अपॉइंट की गई हैं। तो इस प्रकार से जो भी हमारे भारत और दुनिया के संगठन हैं उन सभी के हेड के बारे में हमने यहाँ पर डिस्कस कर लिया है। तो एक बार वीडियो को ध्यान से आप लोग जरूर देखिएगा। इसकी जो PDF फाइल है वह आपको Telegram और KV Guruji dot in दोनों जगह मिल जाएगी, वहां से आप इसके PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। Thanks for watching. जय हिंद, जय भारत।